नमस्कार दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आरके रोसन आप देख रहें SDF News कोरोना संकर्मन का बढ़ता दाइरा सभी के लिए परिसानियों का सबब बनता जा रहा है दूसरों के मत्ते पिक्रा पूरने से बहतर हैं इसको जिसे सगो और कुरोना गाइडलाइन का गंभिटा से आनुपालन कर इसकी भ्यानक चंपाओं को समझने की साफरी में एकीम रखने से पहले परसासन के फर्मान पर गौर करे कुरोना के बिक्राल रूपर रोख के लिए अगले आदेश तक पार्कों में घुमने की मना ही कर दी गई है शुवा की सेर के अभ्यासियों से सजोग बना रखने की अपील की गई है बिहार में कुरोना के बिगर्टे हालात को देखते हुए 31 जुलाई तक के लिए लॉक्टाउन का आलान किया गया है इस विच पास की अनिवार्था को समाप्त कर गया है हाँ बसों के चलान पर रोख के साथ सभी मौल बंद रहेंगे उसकर बिहार की नदियां उपान पर होने की चलके मद्वनी समेथ सितामडी सिवहर, कुपाल गंज, सुपॉल, कटियार के साथ अन इलागों में बाट का पायानिक हैनने से लोगों की परिशानी बढ़ गई है राजनेतिक बियानवाजी के बीच बिहार के सभी सियासी दल अब चुनावी तैयारी भी करने लगे हैं इसी के तहत वर्ट्वल की वोट वार्टसप एस तथा बीब विडिया के साहरी चुनाव पचार भी किया जा रहा है ताकि जन्द सरोगार बने रहे पट्ना सिटी इलाके में कुरोना के चलते तेश जबकि मसौडी इलाके में साथ अस्थानों को सील कर आवाजाही पर रोक लगा दी गई है लोगों से अपील की गई है कि लॉपनान अवधी का संभिट्टा पुर्वक पालन करे बिहार में बाड के साथ ही कुरोना संक्रमिन का खत्रा होने की ठिति से विधान सवा चुनाव फिलाल टल सके तो अच्छा ऐसा नेता पतिपक्षी दिश्री रादव का मानना है लेकिन वो एक ग्याव भी कहते हैं कि यदि फिर भी परचार खाज हो उसके लिए पुराने परंप्रागत तरीका ही अपना याज जाना चाहिए इधर जदिव की राष्टी परधान महासचीब केसी त्यागी ने बिहार की विपक्षी दलो के चुनाव टालने जैसी मुहिम को गलत ठहराती हुए का है इसी कुरोना काल में अमेरिका में चुनाव की तैयारियां जोड़ो पर है तो फिर बिहार में क्यों नहीं हो सकता है चुनाव बिहार के उपमक्षी सुसील कुमार मोदी का कहना है कि विपक्ष को चुनाव आयोग कोट पिवियम कथा भिविन एजेंसियों पर फरोसा नहीं है अतीत में कांग्रेस और राज़त के द्वारा ही सभी का दुर्प्यों किया गया है असा वे ऐसा महौल बना रहे है बिदान सवाद्यक्ष बिजय कुमार चौदरी में बिहार के कुरूना रिकवरी रेज पर संतोस जताया है लेकिन उन्होंने यह भी कहा है कि यदि साब्धानिया बढ़ती गई तो हम लोग इस संक्रमन के दौर से बहार निकल जाएंगे